Hello aspirants, welcome to the Competition Guru, number one institute of Chandigarh. जैसे कि आप सबको पता है कि डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन जो है चंडीगढ़ का, उन्होंने ये नोटिफिकेशन निकाल दिया 2023 में पीजीटी का नोटिफिकेशन है, यानी कि पीजीटी पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन आउट हुआ है, जिसके अंदर कितनी वैकेंसीज निकली, 98 वैकेंसीज निकली हैं, 98 वैकेंसीज पीजीटी के इसमें, ठीक है। तो ये नोटिस है 98 वैकेंसीज का। तो इसमें हम देखते हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट हैं। देखिए पीजी चंडीगढ़ पीजीटी का जो एग्जाम है, जो डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन ने निकाला, उसके अंदर 98 वैकेंसीज उन्होंने निकाली। और जो सब्जेक्ट हैं कि किस किस सब्जेक्ट में कौन कौन सी वैकेंसीज है, जो कितनी वैकेंसी है, पहले तो हम ये देखते हैं कि जो ऑर्गेनाइजेशन नेम है वो डिपार्टमेंट एजुकेशन डिपार्टमेंट चंडीगढ़ है। नेम ऑफ पोस्ट है पीजीटी, यानी कि स्कूल लेवल, स्कूल के लेक्चर लेवल के लिए ये पोस्ट निकली है, ठीक है। एडवर्टीजमेंट नंबर है थ्री टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री ऑब्लिक में, नंबर ऑफ वैकेंसीज 98 है, टोटल सब्जेक्ट 16 है, यानी कि 16 सब्जेक्ट में वैकेंसी निकली है। तो सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, रिटन टेस्ट होगा, देन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। और चंडीगढ़ पीजीटी रिक्रूटमेंट 2023 की एग्जाम डेट जो है नोटिफाइड लेटर है अभी, जॉब लोकेशन चंडीगढ़ ही होगी ये। जो इसमें पोस्ट है, जो सब जिन सब्जेक्ट्स में पोस्ट निकली है, ये वो सब्जेक्ट्स हैं जिनके अंदर पोस्ट अवेलेबल हुई है आप लोगों के लिए, ठीक है। तो पहला है बायोलॉजी जिसमें फाइव वैकेंसीज हैं, केमिस्ट्री जिसमें सिक्स है, इकोनॉमिक्स जिसमें टू वैकेंसीज है, इंग्लिश में ट्वेंटी थ्री, सबसे ज्यादा वैकेंसीज देखो इंग्लिश में निकली ट्वेंटी थ्री, ज्योग्राफी में थ्री, हिंदी में टेन, हिस्ट्री में फोर, होम साइंस में थ्री एंड मैथमेटिक्स में चार, इसमें निकली चार वैकेंसीज। देन अगला म्यूजिक में निकली है दो वैकेंसी, फिजिकल एजुकेशन में सिक्स वैकेंसीज, फिजिक्स में सेवन, पॉलिटिकल साइंस में नाइन, पंजाबी में सेवन, संस्कृत में टू, सोशियोलॉजी में फाइव, टोटल 98 वैकेंसीज हैं। ये टोटल 98 वैकेंसीज हैं। इसका जो नोटिफिकेशन रिलीज हुआ वो हुआ 17 अक्टूबर को, ठीक है। लेकिन अभी इसके फॉर्म एप्लीकेशन का जो फॉर्म फिलअप है वो अभी स्टार्ट नहीं हुआ, वो प्रोसेस एकदम ये सोच के कि 17 अगस्त की, कि 17 अक्टूबर को नोटिफिकेशन आउट हो गया तो हम फॉर्म फिल कर लें, ऐसा नहीं है। जो फॉर्म फिलिंग का प्रोसेस शुरू होगा वो ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर को होगा। और जो इसकी लास्ट डेट है, लास्ट डेट है of registration of application form की, वो है 16 नवंबर, ठीक है। तो अप्रोक्सीमेटली आपके पास वन मंथ से ट्वेंटी डेज का टाइम है आपके पास फॉर्म फिल करने का। Last date of application fees submission twenty November है, ठीक है। अभी आपकी एग्जाम डेट रिलीज नहीं हुई, एडमिट कार्ड नहीं है, एग्जाम डेट का रिजल्ट ऐसा कुछ नहीं है। अभी आपको फॉर्म फिल करना है ये, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर से स्टार्ट होगा। ये आपके वो फॉर्म निकले हुए हैं। तो जो तो जो ये स्टूडेंट्स हैं, इसकी जो Eligibility क्राइटेरिया है वो क्या है कि एक तो वो कहते हैं कि आपकी post graduation with fifty percent marks, यानी कि जो सब्जेक्ट्स निकले हुए हैं इन सब्जेक्ट्स में से अगर आपका रेलेवेंट सब्जेक्ट इसके अंदर है तो उस सब्जेक्ट, जिस सब्जेक्ट का आप पेपर देने जा रहे हो उसकी, उसका जो आपने पीजी कर रखा है, पोस्ट ग्रेजुएशन है, उसमें आपके 50 परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। और साथ ही आपकी बीएड की डिग्री भी होनी चाहिए। बीएड में आपके 45 परसेंट मार्क्स होने चाहिए, यानी कि आपको पोस्ट ग्रेजुएशन में आपके 50 परसेंट मार्क्स हो और बीएड में आपके 45 परसेंट मार्क्स होने चाहिए, तब आप ये वाला फॉर्म फिल करते हो, ठीक है। और टू ईयर आपका एमएससी विद 50 परसेंट मार्क्स है, एमएड विद 50 परसेंट मार्क्स हो, ये और में है, क्लियर है। तो ये जो है आपका Eligibility क्राइटेरिया है इस फॉर्म को फिल करने का। तो हमारे यहाँ पर competition guru में आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में चंडीगढ़ पीजीटी का जो एग्जाम निकला है इसकी कोचिंग प्रोवाइड होगी, ठीक है। यहाँ पे आपको स्टडी मटेरियल मिलेगा, मॉक टेस्ट मिलेंगे। अगर आप नोट्स चाहते हो कि आपको नोट्स भी अवेलेबल हो जाएं तो आपको नोट्स भी अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। दोनों मीडियम में नोट्स प्रोवाइड होंगे, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। तो जो स्टूडेंट्स अपना ये वाला सपना पूरा करना चाहते हैं, पीजीटी का जो वैकेंसी निकली चंडीगढ़ के अंदर, ठीक है ना, एज अ लेक्चर स्कूल के लिए जो वैकेंसी निकली है, तो वो competition guru को ज्वाइन करें, क्योंकि यहीं से आपको हर हर तरीके से आपको पीडीएफ, आपको मॉक टेस्ट, आपको स्टडी मटेरियल, आपको रिकॉर्डेड बैचेस, रिकॉर्डेड क्लासेस आपको प्रोवाइड होंगी, ठीक है। साथ ही जो स्टूडेंट्स यहाँ अपना एनरोल होते हैं तो वो अपना पहले एक डेमो वीडियो भी देख सकते हैं। एनरोल होने से पहले उनको डेमो वीडियो भी प्रोवाइड होगी। हर एक सब्जेक्ट की उनको डेमो वीडियो भी यहाँ से मिलेगी। जैसे इकोनॉमिक्स की है, बायोलॉजी जो जो सब्जेक्ट निकला, इंग्लिश निकला है, सोशियोलॉजी निकला है, तो आपको उनकी डेमो वीडियो भी यहाँ पर प्रोवाइड होगी जो ऑनलाइन कोचिंग लेना चाहते हैं, ठीक है। तो जो अगर जो ऑनलाइन कोचिंग लेने में इंटरेस्टेड हैं या ऑफलाइन कोचिंग लेने में इंटरेस्टेड हैं तो वो हमारे इस नंबर पर हमें कांटेक्ट करें eight two eight four eight six seven eight six seven पर। Thank you.